अगर यह x में कर रहा है तो यह 6 गंटे कम ले रहे तो x प्लस 6 b एक गंटा कम ले रहाता तो b x प्लस 1 में करेगा c आदा समय ले रहाता तो c 2x आपको अच्छी तरह पता है पेटा time is inversely proportional to efficiency time efficiency के inversely proportional होता है तो आप खुद देखिए पेटा efficiency क्या आजाएगी efficiency निकालना हूँ मैं किसकि a प्लस b प्लस c की किसके साथ में c के साथ efficiency का रहे रहेशो क्या आजाएगा just reverse तो भीटा यह 2x हो जाएगा और यह x क्यों इसका समय इसके साथ इसका समय इसके साथ inversely proportional होता है time का रहेशो तो यह था इसका just reverse होता है efficiency का ratio जब मैं efficiency निकालता हूं तो बिटा क्या आ गई 2 ratio 1 यानि C की 1 है तो A plus B की कितनी रही होगी 3 की 2 है तो A plus B की भी 1 तो आपको यहां से पता चल गया efficiency A plus B की और C का ratio क्या है 1 ratio 1 तो time का ratio क्या हो जाएगा just बिलकुल reverse 1 ratio 1 तो C को कितना समय लग रहा था बिटा 2X समय इसको भी 2X तो बिटा इनको समय भी बरावर ही लगेगा agree करते हो A plus B किसी समय को 2X समय में कर पा रहे हैं तो बिटा देखो A plus B किसी काम को 2X दिन में कर पाते हैं A देखेंगे कितने extra दिन में कर पा रहा है हम ये निकालेंगे कितने extra दिन में कर पा रहा है क्यों निकालेंगे ये अभी बताता हूँ आपको कितने extra में कर पा रहा है बिटा ये दिन तो कम रही होंगे जब दोनोंने मिलके किया है तो ये जादे रही होंगे तो x प्लस 6 माइनस के 2x इतने ही तो extra दिन लग रहे होंगे जितने दिन में किया उसमें से ये 2x घटा दो मान के चलो a प्लस b 10 दिन में कोई काम कर रहा है और a अकेला 16 दिन में कितने extra लग रहे होंगे 16 में से 10 घटा दो वही काम यहां किया तो क्या आ जाएगा 6 माइनस के x b को कितने extra लग रहे होंगे दिन यही काम b के साथ कर दू x प्लस 1 माइनस के 2x तो 1 माइनस के x ये extra दिन आ गए a को कितने लग रहे थे b को तो बिटा आपको एक concept पता होना चाहिए इस question को करने से पहले पूरा solve नहीं करना है a प्लस b किसी काम को अगर x दिन में करता है और a को extra लगते हैं 5 दिन और b को extra लगते हैं 3 दिन एक्स्ट्रा दिन की बात हो रही है तो ये x direct निकलता है बिटा अंडर root में 5 इंटू 3 इन दोनों की multiply ठीक है ये कई सवालों में लगता है यहां हमें direct लगाना है तो इसी concept का हम फायदा उठाएंगे तो यहां से हम बिटा किसकी value निकाल सकते हैं direct 2x की तो आप कर सकते हो बिटा 2x equal to अंडर root में 1 minus के x इंटू 6 minus के x इंटू 6 minus x ठीक तो बिटा 2x ये दोनों साइड square कर दो squaring बोथ साइड अंडर root हट जाएगा ये क्या हो जाएगा 4x square equal to देखो करो तो 6 minus x minus 6x minus minus plus x square तो बिटा ये इधर आएगा क्या हो जाएगा minus के 3x square और ये minus 7 plus 6 equal to 0 ये आपने करना सीखा होगा factor कैसे करोगे मैं आपको पूरे करके दिखा रहा हूँ वरना direct करते हैं ठीक है direct हम अलजेब्रा में सीखते हैं इसको minus के 3x square बिटा ये 7x है minus के 9x plus के 2x plus 6 क्या हो जाएगा minus के 3x common ले लूँगा तो x plus 3 दो common ले लूँगा तो x plus 3 क्या आजाएगा यहां से minus के 3x plus 2 और क्या हो जाएगा यहां से x plus 3 बिटा तो यहां से क्या आजाएगा x equal to minus 3 बिटा समय कभी negative हो सकता है तो इसको neglect कर देंगे इसको नहीं लेना है क्या हो जाएगा यहां से बिटा x equal to 2 by 3 x की value आ गई 2 by 3 हमसे क्या पूछाता a और b कितनी देर में करेगा तो a plus b कितनी देर में करेगा बिटा 2 into x 2 by 3 यानि 4 बटे 3 गंटे में x काम को complete कर लेगा तो हमारा क्या answer आजाएगा इसका 4 बटे 3